तो आप सभी का दोस्तों पर्सेंटेज के पार कोई की बात करेंगे इस वीडर में पूड़ा सब फास्ट खराथ है इसी पुड़ा धीरे बोली होगे कोषण है दोस्तों जैसे कि हमने पार टीन तक पर्सेंटेज का बेसिक समझा था अब हम उसको अपलाई कैसे करते हैं अब उसका मुझी स्टेटमेंट हो देखी देखी पहला समझ की उस संख्या का असी प्रतिशत क्या होगा जिसका 200% नगवे हैं उश्रक हमसे क्या बोल रहा है कि उस नमबर का मतलग एमे का 80 प्रतिशत हमसे कूछ रहा है और जब ही हमको यह बोल दिया कि जो एम है एमे का 200 प्रतिशत इसके बराबर है 90 के बराबर है तो हमको इस नमबर का कितना प्रतिशत निकालना है रुवाळए तुर्षिंथिए क्या कर सकते हैं कि उस नंबर का 200 वतल किंदा रही है तो नवह क्या क्या बिनका सकते हैं कि यह सकत दो की तरल नाफना प्रतिशक कर दे घ्लमन सर्पा यह प्रत्रिशत कितना होगा 36 गिम्हां प्रट्रिशत कीटना होगा 35 तो आप इस परतिशत का अपसी परतिशत का अपसी परतिशत की फ्रक्षन किती होती है चार प्रटे पाच होती है वह पढ़ा है इसको भी करिकिना जाएगा तो आप इसको ऐसे भी सोगते हैं कि 200 परतिशत 90 के बराबर है तो 20 परतिशत कितना हो गया इसका 200 परतिशत कितना नौ है अब हमको कितना परतिशत पूछा है 80 तो 20 परतिशत से पहुचना कहा है 80 परतिशत पहुचना है तो 20 परसेंट का मैं कितना गुना कर दू कि 80 हो जाए दोस्तों जैसा कि आपने देखा ऐसे भी कर सकते हैं और मेरे इसा सब्सक्राइट यह यूनिटरी में देखें दोस्तों अगला सवाल है किसी संख्या का 25 परतिशत आप 290 परतिशत से उन्नीस कम है तो हैं संख्या क्या है तो दोस्तों सवाल में हमको पता क्या दिया है उस उस नंबर का 25 प्रतिशत का मान दिया है, उस नंबर के 25 प्रतिशत का क्या दिया है, मान दिया है, और वह संख्या कितने प्रतिशत होगी, 100 प्रतिशत होगी, क्योई भी जो चीज होगी, वो टोटा 100 प्रतिशत होती है, तो उस नंबर के 25 प्रतिशत का हमें क्या दिया है, मान कितना दिया है तो जो उस नंबर का जो 25 प्रतिशत है 650 का 18 प्रतिशत है और उसे क्या है तो 650 का 18 प्रतिशत कितना होता है तो कैसे निकाला हमाई हमें कैल्कुरेट करना है अठारा प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं 20 प्रतिशत हमाई है दो प्रतिशत तो 650 का 10 प्रतिशत कितना 65 तो 20 प्रतिशत की लिखा करेंगे 2 से बुड़ा पर देंगे चेटेसलों 5 बोड़े 2 कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा तो 130 में क्या कर देगे इसी कर देगा तो 650 130 13 13 कितना जाएगा 117 तो 650 का 18 कितना आगया 117 और ये जे 650 का 18 परकुसत आया उससे कितना कम है तो 17 कितना 8 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा 98 मतलब उस नंबर के 25 परकुसत का मां कितना है अंधरने वे मतलब 98 है तो पचीज परकुसत नंबर का 25 परकुसत नाइटी एट है उसने ये बोला कि 650 के 18 परकुसत से और निस कम हो जो कि कितना होता है 98 होता है तो 25 परकुसत की कीमत है 98 परकुसत की कीमत कि परका कि दो आहेंगे सो से बुरा कर देगे इसका पचीज सिसिटम् तो दोतों ये आज़ाद में कितना कम हैं दो कम ने तो सौ चार और एक सो में दो कम हो इस तरह सिसे चार वार्द दो तो चार सुर में 2,4 को आठ किता घटाएगे, आठ इलकितना जाएगा, तो पुस्टा कितना हो जाएगा, तिन सो बन दे दे, देखें दोस्तों अगरा पुस्टा हमारे पास, किसी संख्या का सैतिस सही एक बटे दो प्रतिशत नौ सो है, तो उस संख्या का 6,6 सही एक बटे दो प्रतिश्यत कितना होगा यह हुमारा सबार्दों तो दोस्तों हमने पढ़ा था कि 37 ऐक बटते दो को हम यह लिख सकते हैं 37 दसंबला 5 प्रतिश्यत और इसकी फ्रैक्षान कित्य होते है playful और शाथ स्वार में यह लिख सकते है 》 इसकी fraction क्या होती दो तो तो 5 वटे 8, तो दोस्तों हम से पूछा क्या है किसी संख्या का यह इता जब पढ़ें, किसी संख्या का 3 वटे 8 900 है, तो उस संख्या का 5 वटे 8 क्या होगा, तो मान लेते हैं कि जो नमबर हमारा L है, और इस नमबर का जो 3 वटे 8 है उसका हमें मान दि क्या है 900 तो नंबर कितना है हमारे पास 900 बुड़े आठ बटे तीन अब हमें करना क्या है कि यह जो आएगा इस नंबर अपने क्या दिखाना है पाँच बटे आठ दिखाना है अगे फलक तरिया अंसरा जाएगा तो आठ से अठ पर दिया थीन एककंब और यह जाएगा तीन तिगाएन और यह जाएगा 15 कोशन का हमारी अंसर होजाएगा इक दिके दोस्तों अग्ला कोशन कुछ इसतरा से हमाइव फास किसी संख्या का एंगारा प्रतिशत उसी संख्या के 7 प्रतिशत से 18 ज्यादा है दोगर संख्या क्या है दोस्तों हमें ये तो पता कि कोई भी नंबर होगा तो अपने आप में कितना प्रतिशत होगा 100% तो माल लेते हैं हमारे पास कोई नंबर है और कितना प्रतिशत है 100% अब बोल यह रहा है कि यह जो नंबर है इस नंबर का अगर हमें 11 प्रतिशत ले दें तो 11 प्रतिशत जो है इस 7 प्रतिशत से कितना जादा है 18 जादा है अगर मैं तो यह बोलू 9 4 से कितना ज्यादा है तो आप क्या बोलेंगे 5 9 4 कितना ज्यादा है 5 तो इस 5 को मैं यह लिख सकता हूँ 9 माइनस 4 खुजर गयारा प्रिंशत माइनस साथ अखारा ज़ादा है, है टो हमिए लिख सकता है, cm,inteon интерес गज़ा है मतलब चार परसेंट किसके बराबर है अठार के बराबर है तो एक प्रतिशत के इतना होगा अब कोई ही नमबर होता है कितना वाला है तो चार कम चार जाएगा पचीस दे तो पचीस गोना करेंगे तो पचीस गांग हाई अगला कोशन कोई इस तरह से दिया है किसी संख्या का 40 प्रतिशत अगर 42 में जोड़ दिया जाता है तो हमें वही संख्या में जाती है और अगर किसी नमबर का क्या 40 प्रतिशत हों ले ले और इस 40 प्रतिशत को किसमें जोड़ दे क्या मी जाता है वही संख्या कि नमबर में जाता है मतल क्या में जाता ह gouden स्ख्याश्यार्ण AGंजा इस अगर तो 60 प्रतिशत अगर 22 को रिप्रिजेंट करता है तो एक प्रतिशत कितना बैयानिस वटे साथ और नम्मर कितना है अपने आमने 100 परसेंट है तो क्या करेगे तो असे बोना कर देगे तो एक जीरो से एक जीरो सिक्स अज़ा शिक्स अज़ा फुटी बू और इतना आजाएगा सेवंट निया सेवंट उसकता हमार कुशन का पाइसा बजाए देखें दोस्तों अगरा कुशन कुछ इस तरह से है यदि किसी स्कूल में 75 प्रफिशत विद्यार्थी लड़के है औ और लड़की में लाती तो विद्यार्थी कम प्रफिशत होंगे सब्सक्राइब अभी सब्सक्राइब बॉइज कितने हैं कपच्छाथा प्रफिशतों थी लड़कियों केस्टी कि दूबजर्चम तो यह कितना अब डोस्तों और हम विट्यात्यूं की संख्या विच्टाइब आपला हो एक जात्यूं का विच्टाइब तो थे संख्या बचाए तो लड़कों की संख्या ने किती है 75 प्रतिश्य फ्रेयत को क्या करें तो 25 एकब 25 त्याइब देखे 420 दूरी 840 और 840 में 420 जोड़े में तो हो जाएगों 207 जैंगे यह मनुश्रम का अंसर हो तो जड़कों की से निया दिखे तो अब लगा सवाल को चीज तरह से हैं कि एक दिद्यारती किसी परक्षा में तेइस अंक प्राप करता तेइस प्रतिशत अंक प्राप करता हैं यहां फिक प्रतिशक्त हैं और πट्व करद तैंगे पुछां को संगे तो भाषा को संगे देखिए यहां पे एक लाइन है और यहां पे माल लेता हूं कि पासिंग नहीं मतलब इसको टॉच कर लेगा तो क्या हो जाएगा पास हो जाएगा तो अगर हम पहले विद्यारती की बात करें तो कितना प्राप करता है तेज प्रतिशत अंक प्राप करता है तो म कहते हैं यहां तक पहुंसता है और यहां तक इतनी डिस्टेश पार को टॉच नहीं करबाता है और यह तो इस प्रतिशत अंक प्राप करता है तो और वह एक किस अंप से पास हो जाता है। तो दूसरा विधारती कितना पाता है पैतिस प्रतिशत। ठीक adapt भी जो डिश्टेंस है पासिंग लाइन से कितना जाधा है एक किस द्धार क्या है .よoston के हमारा च्रहा होगता है पर दूसरा जिट्रा गित्यारती के 30 Wire पासि जाना पाया है तो हमें इक्वेशन गणाटि की करना क्या होता है तो बराचार की सांई लगाना है तो बराचार का साइन सांअं क corresponding Leben लगा सकते हैं lhs क्या हो आ इसलिए हभाना कि कि आप क्या हो दूरी को प्रतिषयत करता है पासिव नमबर से एक इस नमबर ज़ादा पाता है कर दिए तो पर अब इसको घ्राचें आपकुंटिसरे रिद्धार्थी तो भी एवाद पास कर दिए तो मिए एक प्रेशन इस तरह से बालें एक टो डोलों परादा हो अब इस कोहले करिए तो 35 प्रतिशत में 23 भटे गातु कि तरना कुल कुल परिशत बारा प्रतिशत अब 15 कि कि अ 6 32 12 मतलग क्या है कि एख प्रतिशत बडाबर कितना तीन नंबर कि एक प्रतिशत क करता है、 तीन नंबर को या तीन नंबरaggiंगत करता है एक प्रतिशत को, वन परसंट को इप्रिजन करता है, पहला क्या है कि पूरान कितने करता है, दो तो पूरान हमेशा सो परसंट ही होगा, क्योंकि आप हमेशा जब परसंटेज निगालते हैं, तो सो से पूरान करते हैं, तो पूरान कितने का होगा, सो प्रतिशत का, तो एक प फिर उचा पासिम नमबर कितना है पासिम नमबर तो देखिए एक प्रतिशत रिप्रिजेंट करता है तेईस नमबर को तो अगर आप चाहे तो पहले विद्यातिक ले लिए चाहे तो दूसरे विद्यातिक ले सकते हैं तो एक प्रतिशत रिप्रिजेंट करता है तीन नमबर क प्रतिश्चत रिफ्रेंट करेगा और उनहत्तर नंबर को कि अटेइस के नंबर 54 ओए इसा इस परसेंटेज की बात थेंग होगा। इस पूर मेहन क्या पढ़ते थे प्राक्ता आंग कितना है पासी नमबर 84 है और कितने में से तीन सव में से गुणे में 100 कर देने दोस्तों तो आंस तर आ जाए पर लिकिन इसमें कल्कुलेशन जारा करनी पड़े थे अब आप थोड़ा से यदा समझे एक प्रतिशत कितने नमबर को रिप्रेजेंट करता है तीन नमबर को एक प्रतिशत को रिप्रेजेंट करता है तो यह 84 नमबर कितने प्रतिशत को रिप्रेजेंट करता है जैसे तीन नमबर एक प्रतिशत को प्रतरशित करता है तो 84 हमारा आसी नमबर है और 84 जब तीन नमब सब्सक्राइब एक प्रतिश्ट करता है तो 84 प्रसंटेज में कितना प्रतिश्ट होगा तो कैसे देख सकते हैं 84 को प्यार कर दीए मतलब 84 में कितने बार तीन आ रहा होगा यह पता करने के लिए तीन सभाग देना पड़ेगा तो 84 में तीन कितनी बार आया है 28 बार एक परसंट करता है तीन नंबर को यह तीन नंबर करता है एक परसंट को कितनी बार आया होगा 28 प्रतिशत हमारा प्रतिशत है प्रतिशत है प्रतिश्ट नंबर 84 में अच्छा लगा होगा2022 को समझ वे विए वन्यंझ को कमिद कर के पूछ सकते हैं कि वाटस अ कर सकते यह तो लाइक कर दीजेगा दो कमिद कर दीजेगू दोस्तों आपके लाइक्स और जो कमेंट्स होते हैं इसी से एनरजी मिलते हैं कि तब यह ख़राप होते हुए वीडियो बनाते हूं कमेंट्स जरूर करिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइप भी जरू कर दीजेगा और आगर आप हमारे नए वीवर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और वबन में जो घंटी का आइकन बना हो उस पर भी आप लिक कर लेंगे जिससे मेरे वीडियो के नोट कर दो को सब्सक्राइब कर दो कर दो के लाइप हरे आप हमारे बना हमारे और प्रूर का पार श्याओकार गजेगा कर आप हो।